नमस्कार आज पंजाब के मुख्य मंत्री सर्दार भगवंत मान जी ने अपने हेल्थ मिनिस्टर को बर्खास्त कर दिया उसके खिलाफ केस दर्ज करके उने गिरफ्तार किया जा रहा है किसी को इस भ्रष्टाचार का पता नहीं था ना मीडिया को पता था ना विपक्ष को पता था किसी को नहीं पता था मान साब चाहते तो मंतरी से setting करके अपने लिए एक हिस्सा मांग सकते थे अब तक तो ऐसे ही होता था मान साब चाहते मामले को दबा सकते थे उन्होंने ऐसा नहीं किया उन्होंने खुद बाखुद अपने मंतरी के खिलाफ एक्शन लिया भगवन्त हमें आपके उपर गर्व है, पूरे पंजाब को आपके उपर गर्व है, पूरे देश को आपके उपर गर्व है, 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी, तब मैंने भी अपने फूर्ड मिनिस्टर के खिलाफ ऐसे एक्शन लिया था, उसके भ्रिष्टाचार के सबूत मेरे पास आये थे, तब भी किसी को नहीं पता था, मैंने खुद बखुद उसके खिलाफ एक्शन लिया था, आम अद्मी पार्टी कट्टर इमांदार पार्टी है, कट्टर इमांदार मतलब अगर हमारा अपना भी कोई चोरी करेगा, उसे छोड़ेंगे निसे बख्षेंगे नि, अभी तक देखा गया कि सारी पार्टियों में आपस में सेटिंग होती थी, अपनों को पकड़ना तो दूर, ये एक दूसरे के नेताओं के खिलाफ भी एक्शन नहीं करते थे, पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई पार्टी अपने खुद के लोगों के ब्रश्टाचार के खिला कि कोई सरकार इतनी इमानदार भी हो सकती है क्या, कई लोगों की आखों में खुशी के आंसू है, और विपक्ष को समझ नहीं आ रहा कि क्या कहे, कैसे इसका विरूद करे, तो विपक्ष कहा रहा है, देखो देखो, सरकार बनने के दो महिने में इनके लोगों ने करती हैं, पहले दिन से ये लोगों को लूटना चालू कर देते हैं, रोज लूटते हैं, पर दुनिया के, दुनिया के इतिहास में ये पहली बार, पहली सरकार है, जो पता लगते ही सक्स्ते सक्ट एक्षन लेती है, चाहे गुनाह करने वाला अपना ही क्यों ना हो, करुप माता के साथ गतारी बरदाश्ट नहीं करेंगे, गर्दन कट जायेगी, लेकिन देश के साथ गतारी कबूल नहीं है, ना गतारी करेंगे, ना किसी को करने देंगे, बचपन से, घर में माबापने इमानदारी के संसकार दीए हैं, यह जो हमने किया है यह करने के लिए बहुत-बहुत हिम्मत चाहिए और यह हिम्मत हमें भगवान से मिलती है उपर वाले से मिलती है आज पूरे देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्टी है जो कट्टर इमानदार सरकार दे सकती है कुछ लोग कहते हैं कि पार्टी और सरकार चलाने के लिए देखो जी थोड़ी तो करप्शन करनी पड़ती है थोड़ी तो गड़बड करनी पड़ती है आम आदमी पार्टी ने थाबित कर दिया कि पार्टी और सरकार बिना फ्रष्टाचार के इमानदारी से भी चल सकती है इमानदारी और देश भक्ति की शुरुवात, एक सुनेरा भारत बनाने की शुरुवात, भारत माता की जय, जय हंद.